कारण है कि हम हवा से भरे हुए बड़े बीच बॉल को आसानी से उठा लेते हैं, लेकिन छोटा सा पत्थर उठाना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। जवाब है Density. जी हाँ, छोटा सा पत्थर बड़े बीच बॉल से जादा डेंस होता है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि Density क्या होती है और ये कैसे मेजर की जाती है। साथ ही ये भी जानेंगे कि ये matter की different states में कैसे change होती है। Roughly, Density वो measurement है जिसमें किसी object के mass को उसी object के volume से compare किया जाता है। Actually, किसी substance के unit volume में wasted यानि नहित mass को उस substance की density कहते हैं। तो बड़े beach ball का mass कम होता है और volume जादा होता है यानि इसकी density बहुत कम होती है। वहीं छोटे से पत्थर का mass ज्यादा और volume कम होने के कारण इसकी density जादा होती है। इन objects को उनकी बढ़ती हुई density के according अरेंज करने की कोशिच करें। वीडियो रोग के सोचें, अरेंज करें और फिर आगे बढ़ें। करेक्ट आंजर्स कुछ इस तरह है। क्या आप जानते हैं के liquids और gases की densities different होती है। इस table में धिये गए different liquids की densities को देखिए। हनी सबसे dense liquid होता है, milk की density moderate होती है और lamp oil की density सबसे कम होती है। लेकिन different states की densities के बारे में आप क्या कहेंगे। पानी में डूबने वाले और तैरने वाले अपने आसपास के objects को carefully observe करें। आप बीच पे जाते हैं तो देखते हैं के बड़ी सी beach ball पानी पे तैरती रहती है। लेकिन छोटा और भारी पत्थर का टुकला डूब जाता है। बहुत बड़ी बोट पानी पे तैरती रहती है। heavy wooden log पानी पे तैरता है जिबकि छोटा और हलका paper clip पानी में डूब जाता है। आखिर ऐसा क्यों होता है। आइए देखते हैं कैसे air water से कम dense होती है। beach ball, boat और wooden log भी water से कम dense होते हैं। इसलिए ये सभी objects पानी पे तैरते रहते हैं। वहीं दूसरी और पत्थर और paper clips water से ज़्यादा dense होते हैं। इसलिए ये डूब जाते हैं। ये सोच के कभी confuse मत होई है कि gases की density सबसे कम, liquids की moderate और solids की density सबसे ज़ादा होती है। किसी object की density उसके size की तुलना में उसका mass होता है। किसी object की density calculate करने के लिए उस object के mass को उसके volume से divide किया जाता है। density को generally kilogram per meter cube में express किया जाता है। इन questions की density calculate कीजिए, ध्यान रखिए कि question number 3 थोड़ा different है। formula देखके हम कह सकते हैं कि density, object के mass और size पर depend करती है। किसी object की density, mass और volume के साथ साथ object के material के atomic arrangement पे भी depend करती है। सब ये objects में atoms और molecules होते हैं। objects के भीतर atoms और molecules का arrangement उस object की density तेह करता है। पत्थर के टुकड़े में molecules closely packed होते हैं, जिबकि wood में molecules पत्थर की अपेक्षाद दूर दूर रहते हैं। solid ice liquid sea water से कम dense होती है, इसलिए icebergs पानी पे तेरते रहते हैं। ice के melt होने से इसका temperature change हो जाता है, जिससे इसकी density बढ़ जाती है और ये sea water में mix हो जाती है। इस discussion से हम conclude कर सकते हैं कि temperature density को affect करता है। hot air, cold water की अपेक्षा कम dense होता है, इसलिए उपर का sea water, नीचे के sea water की अपेक्षा गर्म होता है। तो इस वीडियो में हमने density डिसकस की, density measurement में किसी object के weight को उसके size से compare करते हैं। किसी object के भीतर, atoms या molecules के arrangement पे भी उस object की density निर्भर करती है।